हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Deepak's garage. और आज की वीडियो में 2024 की नई royal Enfield shotgun 650 bike का रिव्यू करूंगा। और आज की वीडियो में इस गाड़ी के फीचर्स, प्राइस, माइलेज कितना मिलता है एक लीटर पेट्रोल में, और सब कुछ बताने वाला हूं आज की वीडियो में, इसलिए वीडियो आखिरी तक देखते रहना। शुरू करते वीडियो। सबसे पहले इस गाड़ी के प्राइस के बारे में बात करें तो चार लाख पैंतीस हज़ार रुपये इसका on road price Madhya Pradesh Dewas का आपको पड़ जाता है। अगर आपको रॉयल एनफील्ड किसी भी गाड़ी के बारे में कोई डिटेल चाहिए तो मध्य प्रदेश Dewas के रॉयल एनफील्ड के शोरूम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। शोरूम का address, contact number description box में अवेलेबल है। और अब इस गाड़ी का वॉक राउंड भी स्टार्ट करते हैं। सामने से गाड़ी के लुक्स देख लो, कुछ ऐसा रहने वाला है जो कि आप सामने देख सकते हो। और यहाँ पर आपको रियर भी मिरर देखने को मिल जाता है। रियर भी मिरर इसके अंदर वो ग्लोसी ब्लैक में दिया गया है, जो कि ना राउंड शेप का रहने वाला डिजाइन सामने आप देख सकते हो, कुछ ऐसा रहेगा। और यहाँ पर आपको ये वाला पार्ट मेटल का मिलता है जो ग्लोसी ब्लैक में दिया गया है, लाइट के ऊपर वाला पार्ट मेटल का दिया गया है। एंड यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक वाली एलईडी हेडलैम्प्स आपको देखने को मिल जाती है, जो कि सामने देख रहे हो रॉयल एनफील्ड का लोगो मिल जाता है लाइट के अंदर, जो कि डिजाइन सामने आप देख सकते हो। और यहाँ पर एलईडी वाली इंडिकेटर लाइट्स आपको यहाँ देखने को मिल जाती है, जो कि इस तरह दी गई है। और ये ऊपर वाला पार्ट आपको ग्लोसी ब्लैक में दिया गया है। एंड यहाँ पर नंबर प्लेट होल्डर देखने को मिल जाता है। ये मडगाड़ आपको मेटल का मिलता है और यहाँ रॉयल एनफील्ड का लोगो मिल जाता है। और इस गाड़ी के अंदर आपको सारी की सारी चीज़ आपको मेटल की दी गई है, प्लास्टिक का कुछ भी यूज़ नहीं करा है। एंड फ्रंट टायर के साइज़ के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको हंड्रेड बाई नाइन्टी अठारह इंच का आपको ट्यूबलेस रेडियल टायर देखने को मिल जाता है। एंड फ्रंट ब्रेक के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको फ्रंट पे 320 एम एम के डिस्क ब्रेक आपको देखने को मिल जाते हैं। और डुअल पिस्टन कैलिपर्स मिलता है आपको बाइबर के। एंड सस्पेंशन के बारे में बात करें तो इसके अंदर फ्रंट में आपको बिग पिस्टन यूएसडी फॉक्स 120 एम एम ट्रेवल सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। अपसाइड डाउन फोक्स सस्पेंशन मिलते हैं। एंड साइड रिफ्लेक्टर आप देखने को मिल जाता है। और टायर की चौड़ाई कुछ ऐसी रहेगी जो कि आप सामने देख सकते हो, इतने चौड़े आपको टायर देखने को मिल जाता है, जो कि सामने आप देख रहे हो अच्छे चौड़े टायर मिलते हैं। और अब मैं आपको इस गाड़ी के साइड से लुक्स दिखाता हूँ कि इसमें क्या क्या मिलता है। देखो जरा साइड से गाड़ी के लुक्स को जैसा रहने वाला है जो कि आप सामने देख सकते हो। इसके अंदर आपको 140 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। एंड 240 केजी का कर्व वेट आता है इस गाड़ी का। और साइड से गाड़ी के लुक्स कुछ ऐसे रहेंगे। और 303 किलोमीटर की आपको इसमें राइडिंग रेंज देखने को मिल जाती है। राइडिंग रेंज का मतलब ये है कि अगर आप इसकी पेट्रोल टैंक को फुल कर देते हो तो उसके बाद आप इसको टोटल 303 किलोमीटर तक इसको राइड कर सकते हो, जो कंपनी दावा करती है। एंड बाईस किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको निकल जाती है गाड़ी है। और इसमें की फ्यूल टैंक आपको मेटल की मिलती है, जो कि सामने आप देख रहे हो मेटल की फ्यूल टैंक मिलती है, उस पर कोई स्टिकर लगे हुए मिल जाते हैं। एंड रॉयल एनफील्ड का लोगो आपको ये देखने को मिल जाता है, ट्विन की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है स्टिकर में। और यहाँ पर आपको रॉयल एनफील्ड की ब्रांडिंग मिल जाती है स्टिकर में। एंड यहाँ पर फ्यूल टैंक मिलता है और इसका नोजल आपको ग्लोसी ब्लैक में दिया गया है। इसको ओपन करना पड़ता है स्केप को और यहाँ से फ्यूल डलवा सकते हो। 13.8 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। E20 फ्यूल को सपोर्ट करती है गाड़ी। और यहाँ पर आपको इसका meter console full semi digital meter console आपको देखने को मिल जाता है, जो कि सामने आप देख रहे हो। इसमें आपको क्या क्या मिलता है वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें आपको चेक इंजन लाइट मिल जाती है, न्यूट्रल के एंड का इंडिकेटर एंड एबीएस की लाइट और low fuel indicator, low battery indicator, ऐसे फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। Turn by turn indicator, signal की इंडिकेटर लाइट, पासिंग लाइट की इंडिकेटर लाइट एंड इसमें क्या क्या मिलता है, odometer digital, speedometer digital, speedometer sorry guys analogue मिलता है एंड ओडोमीटर डिजिटल मिलता है, ट्रिप मीटर डिजिटल मिलता है, नंबर ऑफ ट्रिप मीटर टू रहने वाला है। गियर इंडिकेटर आपको इसमें देखने को मिल जाता है, स्टैंड अलार्म का इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाता है, हेलमेट का रिमाइंडर देता है जो कि छोटा डिस्प्ले आप सामने देख सकते हो। इसमें छोटा डिस्प्ले के अंदर हेलमेट का रिमाइंडर आपको गाड़ी प्रोवाइड करती है और डिजिटल क्लॉक मिल जाती है, mobile app connectivity, GPS navigation, ऐसे ही शानदार फीचर आपको इसमें मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच मिलता है और सेल्फ स्टार्ट का बटन मिलता है और यहाँ पर हैजार्ड वार्निंग इंडिकेटर लाइट का बटन देखने को मिल जाता है। बटन की क्वालिटी बहुत अच्छी दी गई है जो सामने आप देख रहे हो। और ये हैंडल के ऊपर आपको यहाँ पर Royal Enfield की ब्रांडिंग मिल जाती है और बहुत शानदार क्वालिटी का यूज़ करा इसमें सामने आप देख रहे हो। एंड यहाँ पर आपको पासिंग लाइट का बटन देखने को मिल जाता है एंड और इंडिकेटर बटन, हॉर्न का बटन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको हैंडल में ग्लोसी ब्लैक का यूज़ करा जो कि सामने आप देख सकते हो। Royal Enfield की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर मिल जाएगी और यहाँ पर ग्लोसी ब्लैक का यूज़ करा है जो कि इस गाड़ी में सारे पार्ट्स, प्रीमियम पार्ट्स का यूज़ करा है जो कि सामने आप देख सकते हो। एंड और अब इस गाड़ी के इंजन की डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। इसके अंदर आपको 650 सीसी का two cylinder air oil cooled B six phase two engine आपको इसमें देखने को मिल जाता है जो कि forty six point nine thirty nine B H P की मैक्स पावर प्रोड्यूस करता है सात हज़ार दो सौ पचास आर पी एम पर एंड fifty two point three N M का मैक्स टॉर्क प्रोड्यूस करता है पाँच हज़ार छः सौ पचास आर पी एम पर। और इसके माइलेज के बारे में बात करें तो 22 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको निकाल देती गाड़ी एक लीटर पेट्रोल में। And six speed manual transmission gear box आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। और इंजन का डिज़ाइन कुछ ऐसा रहेगा सामने आप देख रहे हो। इसके अंदर आपको यहाँ पर ऑयल कूल देखने को मिल जाता है जो कि सामने आप देख रहे हो। इसमें इंजन को ठंडा करने के लिए कूलेंट दिया गया है, सिस्टम दिया गया है जो कि इंजन को ठंडा करता है। और यहाँ पर आपको एग्जॉस्ट देखने को मिल जाते हैं। गाड़ी के अंदर आपको दो एग्जॉस्ट मिलते हैं टोटल इस गाड़ी के अंदर, जो कि मैं आपको दिखा दूँगा अभी बाद में। एंड आपको यहाँ पर ब्रेक पैड्स देखने को मिल जाते हैं। और इसके इंजन में आपको ग्लोसी ब्लैक का यूज़ करा जो कि सामने आप देख रहे हो ग्लोसी ब्लैक में दिया गया है इसका इंजन। और Royal Enfield की ब्रांडिंग मिल जाती है इंजन के ऊपर। और यहाँ पर आपको 650 ShotGun की ब्रांडिंग स्टिकर में देखने को मिल जाती है और सेम उस साइड मिलती है। और यहाँ पर पैसेंजर फुटरेस्ट मिलता है। और यहाँ पर आपको साइलेंसर देखने को मिल जाता है। साइलेंसर का डिज़ाइन सामने आप देख सकते हो एकदम बल्कि लुक में दिया गया है, मेटल का दिया गया है। और दो साइलेंसर मिलते हैं इस गाड़ी के अंदर टोटल सामने आप देख सकते हो। इस गाड़ी का एग्जॉस्ट का नोट कितना खतरनाक हो सकता है आप इसका अनुमान लगा सकते हो। एंड रियर ब्रेक के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको तीन सौ एम एम के डिस्क ब्रेक आपको रियर में देखने को मिल जाता है। एंड टू पिस्टन कैलिपर्स मिलते हैं वाइबर के। और सस्पेंशन के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको two in two shock ninety M M travel suspension आपको देखने को मिल जाता है रियर में। और रियर टायर के साइज़ के बारे में बात करें तो एक सौ पचास बाई सत्तर सत्रह इंच का आपको ट्यूबलेस रेडियल टायर देखने को मिल जाता है, जो कि सामने आप देख रहे हो। और यहाँ पर आपको सीट के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको सात सौ पंचानवे एम एम की सीट हाइट देखने को मिल जाती है, जो कि सामने आप देख रहे हो। दो स्प्लिट सीट मिलती है और दो कंफर्टेबल सीट मिलती है आपको, दोनों दोनों सीट कंफर्टेबल रहने वाली है, जो कि सामने आप देख सकते हो। अच्छा कुशन का यूज़ करा है सीट के अंदर, जो कि सामने आप देख रहे हो स्टिचिंग की गई है वाइट कलर की। और यहाँ पर आपको चाबी लगाने का ऑप्शन मिलता है, इस सीट को खोलना तो खोल भी सकते हो। एंड राइडर की सीट भी कंफर्टेबल सीट मिलती है। और यहाँ पर आपको ग्रे हैंडल देखने को मिल जाता है। ग्रे हैंडल में आपको ना थोड़े स्पार्कल का यूज़ करा है, और आप इसको गौर से देखते हो ना तो थोड़े चमकीले चमकीले दिखते हैं, तो इसके अंदर थोड़े स्पार्कल का यूज़ करा है, बहुत मजबूत क्वालिटी के ग्रे हैंडल मिलते हैं। और यहाँ पर आपको सेम सारी गार्ड देखने को मिल जाता है। सारी गार्ड में थोड़ा स्पार्कल का यूज़ करा है, थोड़ा आप गौर से देखोगे ना तो चमकी चमकी चमकले दिखेंगे, चमकीले दिखेंगे। और यहाँ पर आपको साइलेंसर देखने को मिल जाता है और मेटल की प्रोटेक्टर प्लेट लगी हुई मिल जाती है। एंड यहाँ पर पैसेंजर फुटरेस्ट और यहाँ पर 650 ShotGun की ब्रांडिंग एंड यहाँ पर गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है। Six speed manual transmission gear box मिलता है, स्लीपर क्लच असिस्ट मिल जाता है and side stand main stand दोनों देखने को मिल जाता है आपको इस गाड़ी के अंदर, जो कि सामने आप देख रहे हो। एंड और रियर से गाड़ी के लुक्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको टेल लाइट देखने को मिल जाती है, एलईडी वाली टेल लाइट मिलती है जो सामने आप देख रहे हो राउंड शेप की मिलती है। और इंडिकेटर लाइट्स में एलईडी देखने को मिल जाती है एंड एलईडी वाली नंबर प्लेट लाइट आपको देखने को मिल जाती है और नंबर प्लेट होल्डर रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों कैसी लगे आपको रॉयल एनफील्ड की ShotGun 650, मुझे कमेंट्स बताना, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मोर वीडियोस के लिए। फिर मिलते हैं हम दोस्तों एक और न्यू वीडियो में न्यू गाड़ी के साथ। Will in power पहिए में ताकत है। जय हिंद, जय भारत।